दोस्तों यहाँ पे SVI bank rate card only आधार card के base पे अप्रूव हो गया ना कोई ITR ना कोई income proof लिमिट की बात करो तो काफी high limit मिल गया कैसे ही मिल गया क्या आप भी अगर यह trick लगाते हैं तो आपको 100% legal तरीके से rate card मिल जाएगा तो मेरा आपसे request है कि video को like करके support कर देना और चैनले पर नहें आये हैं तो चैनल को subscribe के bail icon को on कर देना यहाँ पर यह हमारे viewers है अपना detail send किया हमारे mail पर और इनको 82,000 रुपे की limit मिली और KYC की बात थी तो इनके area में KYC service उपलब्द ही नहीं था अब एक क्या किये इन्होंने जो है रास्ते में ही agent से KYC करवा रहा है कहने का मतलब है कि जो KYC करने के लिए करके card को अप्रूब करवा ले रहे बैंक अब वीड़ो KYC भी कर सकता बायो मैट्रिक्स भी ओफलाइन कर सकता है तो इनको जब इनके पास कोई income प्रूब था रही इन्होंने क्या किया card को process किया online और इसके बाद जब KYC की बात आ गाई तो इन्होंने रास्ते में agent से अपन KYC करवा लिया और कोई ITR income प्रूब नहीं दिया 82,000 रुपए की limit मिल गई card जो है इनका जो है अप्रूब हो गया message भी आ गया और इनका joining piece की बात करो 1400 कुछ रुपए इनका joining piece है और इसके बात 5000 रुपए फर्स टाइम इनको reward point जो है एक smart watch जो है उसके बराबर मिल सकता है तो काफी हद तक अच्छी बात है अब यहां पे काफी लोग यह बोलते हैं कि जिस area में service नहीं होता है उस area में credit card कैसे मिल सकता है मैंने आपको अपनी कहानी सुनाई थे आप लोग को पता है कि जब मैंने SBI credit card apply किया था तो मेरे area में credit card की service था है नहीं मैंने CT का जो है pin code ड डाल देते हैं दूसरा pin code डाल दिया मैंने में में से बला मैं जब verification दिक्कत होगा तो हुआ क्या कि मेरा मेरा जो अधार card पे pin code था और दूसरी area के pin code से अफ्रूप करवा लिया गया जब मेरा card बन के आया तो मुझे delivery होने में काफी दिक्कत होने लगा क्योंकि pin code के हिसाब आप से लोग delivery करते हैं मेरा card दो बार वापिस चला गया फिर मैंने bank से request करके speed post करके मंगवाया और card मिला फिर मैंने customer care में call करके pin code को मैंने update करवा लिया आधार card के विहाब मेरा हो गया तो इसमें कोई बुराई नहीं है बट देखो इतना याद रखना bank आधार card के address का ही म मानने करता है pain card का pain card में क्या address है उससे मतलब नहीं है pain card तो income tax department का है उसमें आपका बेवरा रहता है और 10 जीट का number ले आता है उसमें updating करने के लिए किस type का record सिबिल है इसलिए pain card को इसलिए आपको मिलता है का फिर बोलते है मेरा दोनों में difference है difference है कोई मतलब नहीं है लेके से credit card ले सकते हैं यकीन मानों बस खाली आप दो काम करो मैं आपको विश्वाद दिला रहा हूं card आपको जरूर मिलेगा multiple inquiry करना कम कर दीजिए multiple inquiry करवा दीजिए और इसके बाद multiple loan activate मत कीजिए कम loan लीजिए और timely repayment करके civil को increase केजिए खुद ही आपको सामने से credit card मिलेगा यह मैं आपको विश्वाद दिला रहा हूं तो साथ आप समझ चुकिए अगर आपको ए वीडियो अच्छा आप वीडियो को like करना दोसों में share कर देना मन में कोई भी सवाल है तो comment कर देना फिर म मिलते हैं नए वड़ों के साथ अब तक के लिए जय हीन बंदी बात रहा हूं